वो दिखा। उन्होंने वहाँ दिखा। एक बार फिर आपका G News Portal में अभिनंदन है, स्वागत है। मैंने आपको कहा था कि मैं आज मैं जो वादा करता हूँ वो वादा मैं पूरा ज़रूर करता हूँ। मैं आपको बहुत चीज़ें भी दिखाऊंगा जो बालिकाओं ने चित्रकला के माध्यम से नक्शा बनाया है देश का, उसको भी मैं आपको दिखाऊंगा, उन बालिकाओं से भी मिलाऊंगा। क्योंकि मैंने आपको शुरू में बताया कि मैं जो चीज़ें आपको दिखाऊंगा और दिखाने के बाद उनसे आपको मिलाने की पूरी कोशिश करूंगा। वो बालिकाएं हैं, उन टीचर से भी आपको मिलाऊंगा जिन्होंने कहीं न कहीं इन बच्चों को जो भविष्य है उसमें कुछ करने का या देश के प्रति समर्पण भाव या कहीं न कहीं अपने करियर की जो शुरुआत है वो शुरुआत कर सकते हैं। पीछे वो टीचर्स हैं, आप देख पा रहे हैं पूरा टीचर बिल्कुल उत्सुकता है, उमंग है, जोश है और कहीं न कहीं ये जोश इन विद्यालय के बच्चों के अंदर भी ये भरने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ताकि कहीं भी जाएं ये बच्चे, कहीं भी जाएं ये बालक, अपने जीवन में इन चीज़ों को उतार कर आगे बढ़ा बढ़ सके, इन शिक्षकों की जो प्रेरणा है इनके जीवन में सफल हो सके और उसको सफल करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं ये शिक्षक। क्योंकि शिक्षक एक ऐसी चीज़ होती है कहीं न कहीं बालकों को ये अच्छे मुकाम पर पहुंचा भी सकते हैं और अगर बालक इनकी बातों को नहीं माने तो आप जानते हैं कि क्या होता है। आज हम भी अगर ये माइक लेके खड़े हैं तो कहीं न कहीं हमारे जो शिक्षकों की बदौलत है कि आज हम इस माइक पर खड़े हैं। तो मैं बिना देर किए आपको उन बालिकाओं से रूबरू कराऊंगा, टीचरों से मैं आपको रूबरू करवाऊंगा और फिर मैं आपको ले चलूँगा सांस्कृतिक कार्यक्रम में, जहाँ की मैं एक छोटी सी झलक आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तो हम आप, आप बने रहिए बस, क्योंकि आज लंबा चौड़ा कैंपस है, कैंपस में जाने में दस पंद्रह मिनट बीस मिनट हमको लग जाता है। तो ये टीचर हैं श्यामलाल श्याम प्रताप जी, और ये जो बालक हैं जिन्होंने ये भारत का नक्शा बनाया। आज भी अगर हम कहीं विद्यालयों की बात करें तो विद्यालयों में भारत का जो नक्शा है तो बहुत ज़रिए बार अपना गांव का जो नक्शा है वो हम नहीं बना सकते, लेकिन जब टीचर कुछ सिखाने की कोशिश करता है, टीचर बच्चों को आगे बढ़ाने की कोशिश करता है, तो बच्चे भारत का नक्शा नहीं बल्कि भारत का नक्शा अपने भारत में नहीं, अपने विद्यालयों में नहीं, पूरे देश में बना सकते हैं। तो बेटा आपने जो अभी ये नक्शा बनाया है, क्या नाम आपका?
विनेशी।
विनय?
विनेशी।
विनय जी। तो जब आपको मार साहब ने यह बताई, क्योंकि आपकी हमारी भाषा, हम गांव का आदमी है तो विषय बोलेंगे, आपको मार साहब ने यह चीज़ बताई तो बेटा आपको कतेक मेहनत करनी पड़ी आपको बनावा में, शुरुआत में आपको दिक्कत थोड़ी आई, कहीं परेशानी?
परेशानी तो आई, लेकिन मतलब श्याम सर ने हमको बताया तो आसान पड़ गया था, इसलिए हमने भारत
तो शुरुआत में आपको आपको ऐसा लगे होगा मैं कैसा बनाऊंगी, मार साहब को बता रहे ऐसा लगे भाई?
नहीं तो।
तो आपने ये नक्शा के अलावा और कहीं बना सको और?
हम भारत का नक्शा बना सकते हैं और विश्व का भी बनाएंगे और राजस्थान का भी नक्शा बनाएंगे।
तो आप लगातार
और ये ड्रॉ हमने पहली बार किया था, हम इलेवेंथ क्लास की छात्राएं हैं।
अच्छा, ये ड्राइंग है जो आपने पहली बार किया हो, तो और बढ़िया बढ़िया बेहतर बेहतर करवाने की कोशिश करेगा?
हाँ। बिल्कुल।
ठीक है तो ये बालिका हैं जिन्होंने पहली बार बनाया और पहली बार में इतना सुंदर अगर नक्शा अगर हम बना रहे हैं, हमारी छात्राएं बना रहे हैं शिक्षकों के गाइडलाइन में, तो कहीं ना कहीं ये बालक बहुत आगे जाने की कगार पे हैं। बेटा क्या नाम है आपका?
चांदनी बैरवा।
चांदनी। तो ये नक्शा आपने बनाया हो भाई, सवाल मार साहब पहले पहले जाना ये मार साहब पहले सीखोगे आपने कहीं चक्कर?
पहले सीखा था।
ठीक है, तो ये मार साहब ने सिखाया हो कि आपने सीखो पहले?
इन्होंने भी की थी थोड़ी सी हेल्प।
इन्होंने तो हेल्प की थी, तो अब आप बना सकते हो?
हाँ। हाँ बना सकते हैं।
तो आप जैसे डायरेक्ट ही आपने बनाया था या पहले कोई पेंसिल वगैरह से कुछ किया था?
पहले कॉलम बनाए थे पेंसिल से हाँ।
पहले कॉलम बनाए। तो कैसा लगा जब आपने भारत का नक्शा बनाया, जब कैसा लगा?
बहुत अच्छा लगा।
बहुत अच्छा लगा। तो क्या संदेश देना चाहते हो उन बालिकाओं को, उन अपनी हम से जो महिला हैं, जो छात्रा हैं, कि आप भी इस तरह से नक्शा बनाएं क्या,
हाँ वो भी इसी तरह से नक्शा बनाए और आगे बढ़े।
और अपने विद्यालय का नाम रोशन करें, देश का नाम रोशन करें।
हाँ देश का नाम रोशन करे विद्यालय।
तो सर ये जो आपकी बालिका हैं और आपने इस प्रकार का नक्शा जो बनाया है और बनवाया है, और बालिकाओं की जो उमंग है कि हम राजस्थान का नक्शा बनाएं, विश्व का नक्शा भी हम बनाएं, तो ये ये सपना इनका कि कब तक आप पूरा करवाने की कोशिश करें?
जी सर जी सर। जी सर, अब भारत का लगभग ये नक्शा कंप्लीट हो चुका है। नेक्स्ट है कि हम राजस्थान और विश्व का नक्शा बनाएंगे। पहले ये ड्रॉ करवाएंगे दीवार के ऊपर और फिर कलर का प्रोसेस करवाएंगे। हम चाहते हैं कि बच्चे इससे सीखें, भारत में कितने राज्य हैं, कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं, कौन कौन से पड़ोसी राज्य हैं, किस राज्य से किस राज्य की सीमाएं, ये
बिल्कुल बिल्कुल सर, आपने बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात थी कि आज अगर हम जाएँ तो अक्सर क्या होता है कि हमें ये पता नहीं होता कि हमारा पड़ोसी लोकेशन क्या है, लेकिन अगर इस नक्शे को हम देख, आज नक्शा बना दिया अपने विद्यालय में, और विद्यालय में कितनी छात्राएं हैं सर?
हाँ लोकेशन क्या है। विद्यालय में चार सौ अस्सी छात्र हैं।
चार सौ छात्रा है, तो मतलब चार सौ के ऊपर जाए छात्रा, तो इन चार सौ जब छात्र दो छात्राओं ने बनाया, आपने बनाया, लेकिन जब इनको देखते हैं तो उनको पता है कि छत्तीसगढ़ ये है, मध्य प्रदेश ये है, भोपाल ये है, गुजरात ये है, राजस्थान ये है, जयपुर ये, तो कहीं न कहीं उनके नॉलेज में ऑटोमेटिक डेवलप होना संभव है।
बिल्कुल बिल्कुल सर, ये साइंटिफिक रीजन है कि देखने से ज़्यादा सीखता है बच्चे, सुनने से। तो बच्चे देखेंगे तो पता चलेगा कि ये राज्य है और ये इसकी राजधानी है, राजधानी शहर, तो उनके बारे में कम से कम शहरों के बारे में नाम जानेंगे, राज्यों के नाम जानेंगे वो, इस बहाने से पूरे देश का एक नक्शा।
जैसे अभी आप जब अंबेडकर की मूर्ति का अनावरण होगा, ठीक है, तो इन बच्चों के दिमाग में ऑटोमेटिक अंबेडकर की जो देश के लिए उन्होंने क्या किया, संविधान में उन्होंने क्या लिखा, हमें क्या कौन कौन से हमारे कानून है उनको हमें जाना, तो ऑटोमेटिक स्वभाव से भी वो भी बच्चों में प्रेरित हो जाता है।
हाँ जी सर, बिल्कुल सर, देखने से सीखता है। यदि अंबेडकर जी की मूर्ति है तो हम उनको बताएंगे कि इन्होंने देश के लिए क्या किया, संविधान निर्माण में कैसे इन्होंने सहयोग दिया, कैसे देश के लिए जातिवाद छुआछूत ये मिटाने के लिए क्या प्रयास किया, ये सारी चीज़ें देखने से सीखेंगे बच्चे।
एक हम कहते हैं कि हम एक तो हम लिखें, एक को हम देख के लिखें, एक हम उसको बोल के लिखें, एक हम उसको सुन के लिखें, लेकिन यहाँ साक्षात अपने अंबेडकर की मूर्ति लगाई, उसको हम देख भी सकते हैं, सुन भी सकते हैं, उसको समझ भी सकते हैं और उसको हम लिख भी सकते हैं, तो कहीं ना कहीं इसका बहुत अच्छा प्रभाव पड़ेगा।
हम्म, हाँ जी सर, हमारे दिमाग में ये क्षमता है कि देखने से ज़्यादा दिमाग को याद रहता है, लिखने की बजाय सुनने की बजाय। तो देखेंगे तो ज़्यादा सीखेंगे। देख हम बताएंगे कि अंबेडकर जी की मूर्ति के सामने बताएंगे कि इन्होंने क्या क्या किया, तो ज़्यादा उनको याद रहेगा।
तो आप बने रहिए लगातार हमारे साथ। हम आपको जैसा भी हमें टाइम मिला क्या सर ये कैंपस है कितने कितने फ़ील्ड में है लगभग?
ये अभी बाईस बीघा में है सर।
अब आप देखो, हम कह रहे थे कि बहुत बड़ा कैंपस है, बहुत बड़ा कैंपस है। अब हम पूरे कैंपस में घूम के दिखाएँ क्या है, लेकिन ये बाईस बीघा कैंपस है। आप कहें एक दिन में कि हम दो दिन चार दिन में आपको नहीं सिखा सकते।
नहीं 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 देख सकते।
यहाँ सर यहाँ के कैंपस की कुछ ऐसी चीज़ें जो एकदम बिल्कुल आप हटके की हुई कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिसको हम अपने दर्शकों को G News Portal के माध्यम से दिखा सकें।
जी सर, अभी जो आपने दिखाया ये कि पेंटिंग वगैरह हो रही है, रंगोली है, पहली बार हुई है यहाँ पे, पहले इससे पहले कभी नहीं थी।
हम्म,
ये जैसे यहाँ पे जिम का सामान अभी देखा, ये जिम भी पहली बार लगा, इससे पहले यहाँ पे नहीं था।
हम्म। तो ये सर आपने एक ये शायद ये कब का है, पिछले साल का है जब यहाँ सांस्कृतिक प्रोग्राम।
ये सांस्कृतिक
तो मैं आपको बता दूँ कि यहाँ जो गत साल भी यहाँ गई, गत वर्ष भी यहाँ जो सांस्कृतिक प्रोग्राम रहा रहा है, तो यहाँ जो बच्चों में ये खिलाड़ी हैं, ये वो है, यहाँ विधायक रामकेश जी भी आए हुए हैं, इन्होंने बच्चों को भी सम्मानित किया है।
कोरोना से पूर्व जो प्रोग्राम थे उनके।
ये सारी तस्वीरें यहाँ लग रही है। और अगर हम इधर की बात देखें तो ये वृक्षारोपण का है, ये वृक्षारोपण किया है इन्होंने, इस स्टाफ के द्वारा किया है, जो इन्होंने जो छायाचित्र है वो यहाँ लगा रखे हैं। और हम बहुत जल्दी आज आपको इस कैंपस के बारे में और कुछ जानकारी हम जुटा रहे हैं, लेंगे, और हम आपको उस विद्यालय के अब वहाँ उस पल को दिखाने की पूरी कोशिश करेंगे जिस पल में विद्यालय डांसिंग का कार्य कर रहे हैं और अंबेडकर की जो मूर्ति है उसका जो अनावरण है उसको भी हम दिखाने का कोशिश करेंगे। तो ये स्टाफ है आपका, वो एक बारी वो स्टाफ है महिला वाला, वो जुड़ना जुड़ना चाहेगा तो आप चलिए।
हाँ वो महिला स्टाफ है। बिल्कुल बिल्कुल।
और हम आपको अब जोड़ते हैं, अब हम आपको जोड़ते हैं महिला स्टाफ से, क्योंकि हमने पुरुष स्टाफ से आपको जोड़ा और उनका जो सहयोग था वो साथ था, वो बिना और हमें वो एक सराहनीय। और अगर हम इस प्रकार के जो कार्य अगर हम करते हैं, इस प्रकार की चीज़ों को हम लेते हैं, तो कहीं न कहीं हमारे जो आसपास है या विद्यालय हैं उनमें बेसिक है कि परिवर्तन ज़रूर आता है। तो परिवर्तन किया है, उस परिवर्तन का हम आपको दिखा रहे हैं। और पुरुष जो स्टाफ था उसको हमने आपको दिखाया और अब हम आपको उनसे मिलवा रहे हैं जो महिला स्टाफ है। और कहीं न कहीं हमारे जीवन में महिलाओं की जो भागीदारी है वो अहम भागीदारी होती है। मैडम सबसे पहले G News Portal पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर आप सर पाँचवा में जाइए। और जिस प्रकार आपने विभा जी के साथ में मिलकर बिल्डिंग में एक अच्छे प्रयास करने का कोशिश की है, बच्चों को नई दिशा देने की कोशिश की है और पुरुषों के बराबर आप कंधे से कंधे लड़ाकर इन चीज़ों को कर रही हैं, तो आपका क्या?
बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर आकर के। ये स्कूल इतना बड़ा है, यहाँ पर इतने बच्चे हैं, करने को बहुत कुछ काम मिलता है।
और सीखने के लिए भी बहुत कुछ है। मेरे पास एग्ज़ाम का चार्ज है तो उसमें भी बोर्ड एग्ज़ाम का चार्ज है मेरे पास, तो उस काम को भी मैं बहुत अच्छे से निभाने की कोशिश करती हूँ। यहाँ आकर के प्लांटेशन के लिए स्पेशली, क्योंकि मुझे उसमें ज़्यादा रुचि है, तो बहुत सारा स्पेस है प्लांट्स लगाने के लिए। हमने कई सारे नए नए प्लांट्स भी लगाए हैं, अंदर भी हमने परिवर्तन किया और आज हमारे स्कूल परिसर में अंदर भी हमारे पास फूल हैं, तरह तरह के फूल हमारे पास हैं, जिससे बच्चों को भी अच्छा लगता है, खुशी होती है अपने काम को देख करके कि
आप महिला हो और महिला की जो भावना है उसको आप अच्छी तरह से समझ सकती हैं कि महिला घर का कार्य भी करती है, बाहर का कार्य भी कर, जैसे आप नौकरी कर रही है बाहर का कार्य भी, तो कहीं ना कहीं उनको उनके जीवन में दोहरी ज़िम्मेदारी उनके ऊपर होती है और दोहरी ज़िम्मेदारी को निभाना इतना आसान भी नहीं होता। हम कह देते हैं कि आपने क्या किया या कुछ क्या आप क्या करने वाले थी, लेकिन उसको निभाना इतना आसान भी नहीं होता, एक डिफ़िकल्ट होता। उसके बाद आप घर की ज़िम्मेदारी को भी निभाती हैं, शिक्षक है होने के नाते एक अपना जो दायित्व उसको भी आप निभाते हैं, उसके साथ एक बच्चों को दिशा देने का भी आप कार्य कर रहे हैं, तो इसमें कुछ आपको टेक, टेक्निकल दिक्कतें या कुछ प्रेशर ऐसा कुछ होता है?
प्रेशर ऐसा कुछ भी नहीं है, मैनेज करने वाली बात है, मैनेज करना पड़ता है। और बच्चियों को हम यही सिखाते हैं कि जिस तरह हम मैनेज कर रहे हैं अपनी लाइफ को, ऐसे आप लोग
ये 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 वर्ड बहुत अच्छा है कि आप जिस जीवन को मैनेज कर रही हैं वही मैनेज आप बच्चों को सिखाने की कोशिश करती हो। कहीं न कहीं ये जो बालिका हैं, ये जो छात्रा हैं, ये अपने जीवन को बेहतर से बेहतर बना सकती है अगर आपको कॉपी करे तो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम यही सिखाते हैं बच्चों से कि अपने लाइफ में केवल ऐसा नहीं है कि केवल पढ़ने ही पढ़ने में रहना है, हमें अदर एक्टिविटीज़ में भी अपने आप को आगे रखना है, क्योंकि हमें जीवन में सारी ही चीज़ों में आगे रहने की कोशिश करनी चाहिए और वो चीज़ हम बच्चों को सिखाने की कोशिश करते हैं।
तो बच्चे उन चीज़ों को सीखने सीखते हैं और जब वो सीखते हैं और उनको कॉपी करते हैं आपको तो कितनी खुशी होती है आपको?
बहुत खुशी होती है,
क्योंकि मुझे पता है कि माँ बाप से ज़्यादा जब बच्चा कहीं न कहीं अच्छे रास्ते पर जाता है, ऐसी नई चीज़ टेक्निकल चीज़ें सीखता है, तो कहीं न कहीं माँ बाप से ज़्यादा शिक्षक को खुशी होती है कि मेरे बच्चे आज इस प्रकार की जो एक्टिविटी कर रहे हैं या सही दिशा पर चल रहे हैं या जीवन में उन चीज़ों को फॉलो करते हैं, तो खुशी होती है।
बिल्कुल खुशी होती है, बहुत ज़्यादा खुशी होती है, क्योंकि अपने बच्चों को हम पूरे 24 घंटे हमारे बच्चे हमारे पास हैं, लेकिन ये स्कूल वाले बच्चे जो 6-7 घंटे और ये रेजिडेंशियल स्कूल है तो पूरे टाइम बच्चे हमारे पास हैं,
नहीं, ऐसा लगता है कि जैसे आपके खुद के बच्चे हैं, उनको आप उनके साथ रहते हैं, उनको इतना सिखा नहीं पाते जितना कि उनको।
उनको नहीं सिखा पाते, उनको हम इतना टाइम नहीं दे पाते जितना टाइम हम इन बच्चों को देते हैं, क्योंकि पूरे 7 घंटे हम इनके साथ होते हैं और फिर रेजिडेंशियल स्कूल होने के नाते हम यहीं पर रहते हैं, तो और एक्स्ट्रा टाइम भी हम इन बच्चों को दे पाते हैं, मॉर्निंग टाइम में पीटी कराना। तो आ, कहने का मतलब ये है कि पूरे टाइम संस्कार देना, सिखाना, वो सारे काम हम इन बच्चों के साथ कर पाते हैं और जब बच्चे अपने जीवन में उन चीज़ों को अप्लाई करते हैं तो बहुत खुशी होती है।
आपका नाम?
ममता गोयल।
ममता जी। तो मैडम, एक आपने जिस प्रकार की जो जिम है बच्चों हो उनके लिए बनाई है, तो शारीरिक जीवन अपने एक जीवन में इन जिमों का होना कितना आवश्यकता है और बच्चियां जब इन चीज़ों को सीखती है तो आपका क्या रहेगा?
जी, इनका होना बहुत ज़रूरी है हमारे जीवन में भी और बच्चों को जितना सिखाएँ इतना कम है और ये अपने जीवन में अगर ऐसा ढाल लेती हैं तो इनके काम आने वाली ही चीज़ें हैं ये। जैसे कोई भी बात है, पढ़ाई के अलावा एक्स्ट्रा डांस क्लास वगैरह एक्स्ट्रा क्लास भी लेते हैं।
पहले का एक दौर था कि एक एक, एक दिमाग में एक कील थी कि आपको पढ़ना है और नौकरी लगना है। इसके अलावा हम कुछ नहीं जानते थे कि हमें ये पता था कि हम पढ़ाई लिखाई कि नौकरी लग सकते हैं, नौकरी से पैसा कमा सकते हैं, इसके अलावा कोई नहीं। लेकिन आज की अगर हम बात करें, चाहे वो जिम के माध्यम से हो, चाहे चित्रकला के माध्यम से हो, चाहे पेंटिंग्स के माध्यम से हो, चाहे सांस्कृतिक प्रोग्राम के माध्यम, कहीं ना कहीं अपना जो भविष्य आप चला सकते हो अगर चाहो तो।
जी। जी, बच्चों को कुछ भी सिखा के उनको डांस क्लास वगैरह, अगर कोई बच्ची डांस में ही अलग से स्पेशल अच्छी तरीके से करती है तो वो अपना उसमें भी, उस क्षेत्र में भी जा सकती है। और जैसे पेंटिंग में हैं कई बच्चियाँ बहुत अच्छा पेंटिंग बनाती हैं, ये रंगोली वगैरह तो वो उस क्षेत्र में भी जा सकती हैं। तो बच्चों को हम सारी तरह की कलाएँ सिखाने की कोशिश करते हैं जिससे बच्चे अपने भविष्य में आगे जॉब के लिए एक ही चीज़ पर डिपेंड ना हो।
आप, मैं देख पा रहा हूँ कि आपके विद्यालय का जो तालमेल है वो तो शानदार है, क्योंकि वो एक वो एक कहानी मैं एक बार फिर कहता हूँ कि गाँव के जो शोभा है ना वो बाड़ा बोलते हैं। तो आपका जो स्टाफ का जो मामला है वो तो एकदम सही ठीक ठाक है, लेकिन आपको स्टाफ में कहीं ऐसी भी दिक्कतें आती हैं कि हम एकजुट नहीं हों या कुछ हो?
नहीं नहीं, हमारा स्टाफ बहुत अच्छा है।
नहीं, कभी कभार हम देखते हैं कि छोटी छोटी बातों पर स्टाफ में कुछ ऐसा हो जाता है और वो थोड़ा सा
नहीं, ऐसा कुछ नहीं होता।
ऐसा कुछ, क्या आपका नाम?
होता है तब भी सामंजस्य बैठ जाता है हमारे स्टाफ।
और जब देखो सामंजस्य है, जब इतना बड़ा आप इसे इतना बाईस बीघा में जो कैंपस है उसमें तो बेहतर से बेहतर कार्य करने का कोशिश कर रहे हो। और ये हाँ मैं बताऊँ आपको, ये जो अंबेडकर जी की मूर्ति थी ये विभा जी के दिमाग में आई थी, ये बता रहे थे हमें, और आपने लोगों ने इनका सहयोग किया, तो आज आप क्या कहना चाहोगे इस बारे में?
हम्म। बहुत अच्छा लगा सर, इसी के नाम से स्कूल था और इनके नाम से एक मूर्ति हो तो सभी लोग उनका नमन कर सकें तो अच्छी बात है। हम लोगों ने पैसे इकट्ठे किए सब पूरे स्टाफ ने और पहले से ही इसका हमारा चल रहा था दिमाग में और इसका आज उद्घाटन भी।
आपका नाम?
सर, मेरा नाम श्रीमती गिरिजेश गुर्जर है।
अच्छा गुर्जर जी, बहुत अच्छी बात। मैडम, आपका क्या कहना है इस विद्यालय के जो कैंपस है, आपने बहुत अच्छा बना रखा है। मैं मतलब मैं एक बार बताऊं कि बहुत से लोग कहते हैं कि साहब पत्रकार बड़ाई करते हैं, हमारे मुँह से भाई इतना आसान नहीं निकलना, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं चीज़ें दिलों को छूती है ना, तो स्वाभाविक चीज़ें निकल जाती है, तो क्या कहना?
पढ़ाई करते नहीं है वो अपना आप निकलती है।
हाँ, जब कहना मैं हमारी खूबी में नहीं है, लेकिन फिर भी हमारे दिल से जो कोई चीज़ छूती नहीं, तो आपने कैंपस को इतना बढ़िया बना रखा है, और जो आपके जो शिक्षक हैं, पुरुष हैं, उनके बेहतर बराबर आप कंधे से कंधे मिला के कैंपस को सुंदरीकरण में, बच्चों को अच्छे प्रवृत्ति देने में, अच्छी शिक्षा देने में लगातार लग रही हो, तो क्या कहना?
बिल्कुल सर हम बराबर लग रहे हैं और जो भी मैडम हमसे जो हुक्म करती है वो हम बराबर पालन करते हैं उसका। टीचर्स जो स्टाफ जेंट्स है उसके कंधे से कंधे मिला के जो भी काम है वो बराबर करते हैं।
ऐसा तो नहीं कभी स्टाफ जेंट्स वाले बोलते हैं कि मैडम आप नहीं, हम हम कर देंगे, ऐसा कुछ थोड़ी है।
नहीं सर सभी सारा स्टाफ ही कोऑपरेट करके करते हैं।
आपका नाम?
मिथिलेश मीना।
तो ये थे पूरा स्टाफ, और जिनसे हमने आपको लगातार अवगत कराया। आप बने रहिए, मैं आपको और कुछ चीज़ें हैं जो दिखाता रहूँगा। अब मेन जो चीज़ है, एक सांस्कृतिक प्रोग्राम जो इन्होंने उन बच्चों को सिखाया है जो सांस्कृतिक प्रोग्राम से आज वो पेश करेंगी। दूसरी बात मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पर पच्चीस समय पश्चात डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी की मूर्ति का अनावरण विधायक रामकृष्ण मीणा करेंगे, उसका भी हम आपको लोकार्पण दिखाएंगे। तो आप बने रहिए G News Portal के साथ। जब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।